Namaskar Dosto, BindusHomerecipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Schezwan chutney. यह हमने आध पाव लाल मिर्च लिया है, उसको दो घंटा पहले भिगा के रखा था पानी में और उसको हमने बॉईल कर लिया। देखिए इस तरह बॉईल हो जाने के बाद ऐसा होगा और हमने इसको मिक्सर में पीस लिया है। हमने सौ ग्राम तेल लिया है, उसमें लहसुन बारीक कटा है पचास ग्राम, पचास ग्राम अदरक कटा हुआ बारीक, दोनों को बहुत बारीक काट लेना है और हमें तेल में डालकर ब्राउन कलर में कर लेना है। तो देखिए हमने डाल लिया, लहसुन डाल लिया, अदरक डाल लिया और उसको थोड़े देर तक भूनेंगे लाल होने तक। इस तरह हम उसको धीरे धीरे पका लेंगे। जब हमारा अदरक और लहसुन थोड़ा सा ब्राउन होगा फिर वो जो हमने पीस के रखा है लाल मिर्ची उसको डाल देंगे। देखिए हमने डाल दिया और जो बर्तन है उसमें थोड़ा सा पानी डालकर फिर हम उसमें डाल देंगे और हम इसको पाँच मिनट पकाएंगे धीमी आंच पे और धीरे धीरे चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई में वो चिपके नहीं। तो हमने उसको भूनते रहेंगे, पाँच मिनट तक उसको भूनते रहेंगे। थोड़ा सा भून जाएगा उसके बाद हम हम उसमें वो जो बर्तन धो के डाला पानी वो डालकर चलाएंगे ताकि चिपके नहीं। तो हमने वो पानी धोकर थोड़ा सा डाल दिया और उसको भूनेंगे। और हमने तीन चम्मच सोया सॉस डाला, तीन चम्मच सोया सॉस और उसमें विनेगर डालेंगे। देखिए हमने छः चम्मच विनेगर डाला। टमाटर केचप डालेंगे दो चम्मच। तो हमने तीनों चीज़ को डाल दिया और हम सोया सॉस, टमाटर सॉस और विनेगर डालकर चलाते रहेंगे, पकाते रहेंगे उसको। दस दस मिनट तक हम पकाएंगे उसको। इसमें दो चम्मच हम चीनी डाल लेंगे। देखिए हमने चीनी डाल दिया। फिर हम चलाते रहेंगे, धीरे धीरे पकाते रहेंगे इसको चलाकर। तो ज़्यादा चीनी नहीं डालना है हमें, जितना है उसी अनुसार हम चीनी डालेंगे। तो हम चीनी डालकर चला लिए और नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। मिर्ची है तो थोड़ा सा इसमें नमक ज़्यादा ही लगता है और तेल भी ज़्यादा लगता है। जैसे तेल जल जाए तो थोड़ा सा ऊपर से तेल और आप डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से चला लेंगे, चलाते रहेंगे कि चिपके नहीं। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे ऊपर से हम और बीस मिनट तक पकाएंगे आंच कम करके, ज़्यादा तेज़ नहीं रखेंगे और अच्छे से पका लेंगे। आपको Schezwan chutney बिल्कुल readymade के जैसा लगेगा। आप सालों भर रख सकते हैं तो ख़राब नहीं होगा। बीस मिनट हो गया, पक गया हमारा। देखिए हमारा Schezwan chutney तैयार हो गया है।
देखने में कितना अच्छा है, खाने में भी उतना ही अच्छा है। अगर हमारा रेसिपी आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए और कमेंट में बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।